Hello friends, welcome back. कल का जिन जिन लोगों ने एनालिसिस ध्यान से देखा रहेगा, समझा रहेगा, तो आपको याद आते रहेगा कि मैंने क्या कहा था। 22,000 एक क्रूशियल लेवल है। अगर वहां पे आपको 15 मिनट की पिन बार वाली कुछ भी कैंडल दिखती है तो आप शॉर्ट के बारे में सोचना। गैप अप के बाद अगर आपको 22,000 के आसपास ग्रीन कैंडल दिखती है, पिन बार रहेगा तो अच्छा है, आप ऊपर 22,100 के बारे में सोचना। आज मॉर्निंग को ही क्या हुआ और कहा था मैंने कि मॉर्निंग में ही अलर्ट रहना, क्योंकि जो अच्छी खासी मूव है वो मॉर्निंग में ही आने वाली है। आप यहाँ पे देख सकते हो किस तरीके से मार्केट ने प्ले किया। पहले सबसे हम देखेंगे कि यस, क्योंकि 22,000 एक इंपॉर्टेंट लेवल थी तो 22,000 पे गैप अप हो गया। उसके बाद में एक अच्छा खासा रेड कैंडल भी बना, यहाँ पे आप देख सकते हो एक अच्छी खासी रेड कैंडल। और अगर आपको याद रहेगा ये वाला जो पार्ट है वो डे हाई के लिए मैंने कहा था, स्टॉप लॉस के लिए डे हाई। अगर आपने सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ यही एनालिसिस के बेसिस पे ट्रेड लिया रहता था, ये डे हाई का स्टॉप लॉस, यहाँ पे एंट्री, आप देख सकते हो कितनी फंटास्टिक जो सबसे बड़ी मूव थी आज की, यही थी जो अच्छी खासी आप कैप्चर कर सकते थे 15 मिनट्स के चार्ट में based on the concept which was explained. तो क्या आपको ये कल के जो सेशन था उससे कुछ सीख मिली? आपने क्या उसको ट्राई किया? आपको स्ट्राइक प्राइस ढूंढने में दिक्कत आई, नहीं आई, क्या हुआ आपके साथ? मुझे नीचे कमेंट करके बताना। आज भी कुछ वैसे ही इंटरेस्टिंग चीज़ बताएंगे, तो लास्ट तक बने रहना। सबसे पहले क्या करना, अगर आप नए हैं, जानना चाहते हैं कि कल मैं कैसे ओवरऑल मार्केट को एनालिसिस करता हूं, क्योंकि कल थर्सडे है, निफ्टी की एक्सपायरी है, कैसे मार्केट निफ्टी ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी आपको जानना रहेगा। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, चैनल को सब्सक्राइब, बेल बटन को हिट, डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सएप कम्युनिटी की लिंक है उसे भी ज्वाइन कर सकते हो, ताकि अगर आपको इंट्राडे का एनालिसिस चाहिए तो आप वहां पे देख सकते हो। अब ये चीज़ में मैं बाद में आता हूं, पहले हम देखेंगे आज दिन भर में क्या हुआ। तो दिन भर में अगर आप देखोगे तो आज कुछ खास नहीं था, क्योंकि मॉर्निंग का जो ट्रेड था वो बहुत ज़्यादा हमने ये नहीं कर पाए। But at the same time अगर आप देखोगे ये दो पी साइड कैप्चर हुआ, सी साइड निफ्टी का कैप्चर हुआ। बैंक निफ्टी का एनालिसिस तो सही था, बट जो सुपर मूव है वो नहीं आई। इसके लिए आप ओवरऑल देखोगे तो तीन गलत दो सही। Overall it was not so fantastic day, but stocks आप सभी को मालूम है कि आज स्टॉक्स ने बहुत ज़्यादा तबाही मचाई। आप देख सकते हो येस बैंक, यूको बैंक, सभी बैंक्स बहुत फैंटास्टिक आज ऊपर आए। तो जिन जिन लोगों ने अगर कुछ, ऑफकोर्स ये मेरा रिकमेंडेशन नहीं था, मैं जस्ट आपको जो भी ये सारे एनालिसिस करके दिखाता हूँ, तो अगर आप वो फॉलो करते हैं, आप नंबर्स नोट करते हैं, आपके कोई पसंदीदा स्टॉक रहेगा वो उसमें इंक्लूडेड रहेगा, तो आज एनालिसिस आप देख सकते हो। अपार्ट फ्रॉम दैट आज मैं क्या करने वाला हूँ, आईआरएफसी, सेल और बीएचईएल, जेके सीमेंट, ये चार स्टॉक्स का एनालिसिस निफ्टी बैंक निफ्टी के बाद करने वाला हूँ। अगर आप चाहते हैं आपके भी स्टॉक्स का मैं एनालिसिस करूँ तो कमेंट में आप लिख सकते हो आपका कौन सा स्टॉक है, फॉर एजुकेशनल पर्पस मैं आप मेरे से एनालिसिस चाहते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट कुछ इंपॉर्टेंट uh, चीज, Nestle India its sales grew on back of price and mix, said the company management. Volumes did not contribute much, that may have put it in a category of underperforming company, but stable company है, कुछ गड़बड़ नहीं है। थोड़े बहुत स्टॉक वैसे भी ये रॉकेट की तरह नेस्ले का स्टॉक आपने भी देखा नहीं रहेगा जाते हुए, ऊपर नीचे होते रहता है। इनफैक्ट आप देखोगे एफएमसीजी के सभी स्टॉक्स स्टेबल है, बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जाते, बहुत ज़्यादा नीचे नहीं गिरते, कंसिस्टेंटली थोड़ा बहुत प्रॉफिट देते रहते हैं। Shree Renuka Sugar, Indigo Paints, Alkem Laboratories, S G N, Easy Trip Planners amongst the top gainers of Nifty 500 index. Just एक छोटी सी न्यूज़। अब आइए चलते हैं वन बाय वन निफ्टी के एनालिसिस में। सबसे पहले अगर आप आवरली चार्ट में निफ्टी को देखोगे ना, कुछ चीज आपको ध्यान में आएगी। यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको वेव्स के फॉर्म में दिखाना चाहता हूँ। ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, अब ऊपर जा रहा है। अब आ, एक तो चीज है कि सबसे पहले ये, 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 ये सब लोज है, राइट, ये सब लोज है। नॉर्मली अगर अप ट्रेंड में मार्केट रहता है तो ये लोज ब्रेक नहीं होता है, यानी कि इसका मतलब क्या है, तो ये लो के नीचे मार्केट नहीं जाएगा। इनफैक्ट यहाँ पे थोड़ी सी मार्केट ने गड़बड़ कर दी है, इसके लिए हम आ, ये इसको पूरी तरीके से ये पार्ट, ये जो लो किया है that will be considered as a part of this wave. ये अपने आप में एक वेव नहीं है, ये थोड़ा सा जान लेना। अब लॉजिक क्या है यही बेसिस पे तो हम देखेंगे। हमें मालूम है कि ये आवरली में लो है, तो कल अगर मार्केट ये लो को तोड़ देता है, ये लो कौन सा है, 21,850 का कल अगर मार्केट लो तोड़ देता है तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि नीचे की मूव आ सकती है। यहाँ से आप देख सकते हो नीचे के मूव आ सकती है और 21,720 तक मार्केट जा सकता है। इसका मतलब क्या है, 21,850 से जो मार्केट टूटेगा तो 21,720 तक आ सकता है। ऑलमोस्ट 130 पॉइंट्स का आपको नीचे के डायरेक्शन में मिल सकता है। ऊपर के डायरेक्शन में अगर आप देखोगे ना, आप लॉन्ग, अब अगर आपको जाना ही है तो एटलीस्ट 22,000 के ऊपर वन आवर की कैंडल क्लोज होने दो, तभी ही आप ऊपर के डायरेक्शन में लॉन्ग के बारे में सोचना, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे ना बहुत सारे रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं ऊपर के डायरेक्शन में। तो आइदर क्या होना चाहिए कि मॉर्निंग को ही मार्केट गैप अप हो गया, 22,000 पे आवरली कैंडल बन गई, फिर आप जाके हमारा ये जो 22,122 का जो हाई है उसका वो टारगेट तोड़ सकता है। बट जब तक मार्केट गैप अप होके मॉर्निंग में ही अच्छी मूव नहीं देता है तब तक मैं कहूँगा कि आप 22,000 आवरली कैंडल क्लोज होने दो। आ, उसके नीचे आप कितना भी कॉल लेके ट्राई करोगे ट्रेड करने के लिए, आपको निराशा ही हाथ में आएगी। नीचे के डायरेक्शन में पुट के बारे में कब सोचना है तो ये भी मैं आपको बोल देता हूँ वापस एक बार रिपीट, 21,850 आवरली रेड कैंडल क्लोजिंग आपको स्ट्रेट अवे 130 पॉइंट दिलाएगा 21,717 पे। तो ये कल के लेवल्स है। और जिस तरीके से अगर आप मुझे पूछोगे कि मार्केट कैसे दिख रहा है तो आ, मुझे दिख रहा है कि अभी भी सेलर्स मार्केट में है। ये यहाँ से सेलिंग चालू हुआ था, यहाँ पे भी सेलिंग के निशान दिख रहे हैं, यहाँ पे भी सेलिंग दिख रही है। अब आ, इसके बाद सेलिंग थोड़ी सी डे एंड में रुक गई थी, बट स्टिल ये बिल्कुल भी चार्ट पे दिख नहीं रहा है कि बायर्स का स्ट्रेंथ है। सेलिंग धीरे धीरे कम हो रही है। इसका मतलब ये नहीं है कि मार्केट बुलिश हो गया है, कुछ समय रुक के बेयर्स जो है वो वापस आ सकते हैं, बट फिलहाल के लिए सेलिंग कम है, मैं इतना ही कहूंगा। सेलिंग फास्ट कब हो जाएगी? वेरी सिंपल, 21,850 के बाद। कहां तक मेन सेलिंग बहुत तेजी से सेलिंग आएगी? वेरी सिंपल, 21,720। बाइंग कब पावरफुल हो जाएगी? अगर आवरली कैंडल 22,000 के ऊपर जाता है तो।
अगर आपको ये समझ में आया रहेगा तो ये कंसेप्ट के साथ अगर आप ट्रेड करोगे तो चांसेस है कि आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। अब सेकेंड चीज बैंक निफ्टी देख लेते हैं। यहाँ पे बैंक निफ्टी कैसे बिहेव कर सकती है। बैंक निफ्टी अगर आप आवरली चार्ट्स में थोड़ा सा देखेंगे, ओवरऑल कुछ बैंक निफ्टी में भी खास नहीं है। बैंक निफ्टी एक कंसोलिडेशन जोन यानी कि ये जोन के अंदर अटका हुआ है। अब एक है ना बैंक निफ्टी ओवरऑल अगर आप देखोगे ये क्या दिख रहा है तो थोड़ा सा आप ध्यान देना, बैंक निफ्टी नीचे आ रही है, यहाँ पे बहुत पावरफुल सेलिंग है, वापस यही सेलिंग है। अब आइदर बैंक निफ्टी में दो जगह पे सेलिंग आ सकती है, 46,315, अगर 46,315 के ऊपर निकल गया तो 46,750 पे सेलिंग आ सकती है। इसका मतलब क्या है, तो कल अगर बैंक निफ्टी ये लेवल के ऊपर, ये लेवल का नाम भी मैं दिखा, मीन्स लेवल्स भी मैं बता देता हूं, 46,120 के ऊपर आवरली कैंडल अगर निकल जाती है तो आप छोटे समय के लिए सी ट्रेड कर सकते हो। कौन से लेवल तक? 46,315, उसके बाद में वापस सेल आउट आ सकता है। अगर सेल आउट पावरफुल नहीं है, ऊपर के तरफ वापस जा रहा है एक दो कैंडल में, आप 46,750 के लिए ट्रेड कर सकते हो। इस यहाँ पे डेफिनेटली कुछ ना कुछ सेलिंग आपको दिखेगा ही दिखेगा। सेलिंग कितने तेजी से आ रहा है उसके ऊपर रहेगा कि ट्रेंड चेंज होगा या ट्रेंड कंटिन्यू होगा। और अगर स्ट्रेट अवे समझो मार्केट ने गैप डाउन ही दे दिया तो मैं कहूंगा 45,480 के नीचे ही आप शॉर्ट के बारे में सोचना। बेसिकली uh, अगर आप देखोगे ना, बहुत लोगों को डाउट रहेगा कि ये, ये जो जोन है ये कैसे ब्रेक होगा। ये जोन अगर ब्रेक होना है ना, ये बहुत पावरफुली ब्रेक होगा। ये कैसे ब्रेक होगा थोड़ा सा ध्यान देना। आइदर ऊपर जाके यहां पे सेलिंग जोन हिट होके ये ऐसे ऐसे जाएगा, या और एक ऑप्शन है कि और थोड़ा सा दूसरे कलर से निकालता हूं। सेकेंड पॉसिबिलिटी ये है कि यहां पे जाके यहां पे जाके ऐसे ब्रेक होगा। तो फिलहाल के लिए बैंक निफ्टी में थोड़ा बहुत स्ट्रेंथ है, तो मार्केट बैंक निफ्टी ऊपर जाने के चांसेस है। But at the same time अगर आप देखोगे यहाँ पे एक बढ़िया सी सेलिंग है, तो ये सेम सेलिंग नीचे के डायरेक्शन में आ सकती है। बट कौन से लेवल्स पे आ सकती है, तो जैसे मैंने कहा 46,315 या, अ, फाइनली 47,000। और अगर आप 4600।
के ऊपर अगर बैंक निफ्टी निकलती है तो 46,315 का टारगेट ले सकते हो और बाद में एक बड़ी सी सेल आउट आ सकती है, आज आए, कल आएगी, परसों आएगी, ये हमें देखना पड़ेगा कि कौन से लेवल्स पे सेलर्स आ जाते हैं। तो ये हो गया बैंक निफ्टी का plan. Straight away bullish market में स्ट्रेट अवे यहाँ पे गैप डाउन होके नीचे नीचे ऐसे नहीं होगा, ऊपर जाके फिर जोर से नीचे आ जाएगी। अब थोड़ा सा आईआरएफसी देखते हैं। आईआरएफसी में बड़ी मूव हो चुकी है और आप देखोगे रेड कैंडल्स वीकली में बना है। ऑफकोर्स नीचे के तरफ बाइंग प्रेशर तो है, बट ओवरऑल कंसोलिडेशन का फेज है, इतना अच्छा ऊपर चला गया है, अब आप क्या ही ये करोगे। But at the same time ध्यान रखना, अगर 180 के आसपास कुछ ग्रीन कैंडल बन रही है तो आप ऊपर के बारे में सोच सकते हो। लास्ट टाइम अगर देखोगे चार महीनों की, तीन महीने आसपास लगे थे कंसोलिडेशन के लिए, सेम यहाँ पे लग सकते हैं। ओवरऑल स्टॉक, स्टॉक बुलिश ही है, थोड़ा सा उसको आराम करने के लिए समय देना। सेल अगर आप देखोगे ऑलरेडी एक मेगा मूव आ चुकी है, तो एटलीस्ट अगर आप यहाँ पे करोगे तो बहुत ही दिक्कत है ट्रेड करने में। थोड़ा सा कंसोलिडेशन होके अगर 135 के लेवल पे आप करोगे तो सही है, बट, uh, बेसिकली सेल में एक मेगा रैली आ चुकी है, अब अननेसेसरीली ट्रेड करके रिस्की बहुत होता है। आइदर 150 के ऊपर करना या नीचे के डायरेक्शन पे 135 पे ग्रीन कैंडल आ रही है तो करना। जेके सीमेंट, आइए जेके सीमेंट देखते हैं। जेके सीमेंट का भी सेम कंडीशन है, ओवरऑल रैली वीक ही है, आप देखोगे कोई भी बड़े-बड़े ग्रीन कैंडल्स नहीं है, तो मैं कहूँगा स्ट्रेट अवे अवॉइड करना, या आपने अगर लिया है तो होल्ड करना, बट सुपर रैली आने के चांसेस जैसे सेल में आपको दिखाई दी थी, आईआरएफसी में दिखाई थी, जेके सीमेंट में नहीं लग रहा है। बीएचईएल का भी अगर आप देखोगे एनालिसिस तो वीकनेस है, बहुत सारे बीच-बीच में रेड कैंडल्स फॉर्म हो रहे हैं और ऑलरेडी यानी कि एक मेगा रैली बीएचईएल में आ चुकी है, तो मैं कहूँगा अवॉइड करना। अगर आपने ऑलरेडी बाय किया है उसको आप होल्ड कर सकते हो with a stop loss of लगभग लगभग 220। आ, इसको और फाइन ट्यून कर सकते हैं अगर ये रेड कैंडल वीकली में कहाँ पे क्लोज होती है वो हमें पता चलता है। तो होप आपको एनालिसिस पसंद आया रहेगा। Thanks a lot. कल मिलते हैं, वीकली एक्सपायरी है निफ्टी की, तो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। देखते हैं कि कल क्या मेगा मूव डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ सकता है कि नहीं।